Hindi की पत्र पत्रिकाओं का अपना एक उज्जवल और रचनात्मक इतिहास तो रहा ही है। प्रथम, द्वितीय और तृतीय चरण की हिंदी पत्रकारिता को जब हम देखते हैं, भारतेंदु युग से लेकर और सन 1900 तक की हिंदी की अनेक पत्र पत्रिकाओं ने और उस पत्रकारिता से जुड़े हुए साहित्यकार संपादकों ने जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, उससे न केवल जन जागरण की चेतना का संचार हुआ, उससे साहित्यिक अभिरुचि का भी संचार हुआ। अनेक कविता और गद्य विधाओं को प्रोत्साहित करने, लेखकों को प्रोत्साहित करने, उनके मनोबल को बढ़ाने का काम भी हिंदी की पत्र पत्रिकाओं ने किया। और भाषा के प्रचार प्रसार की दृष्टि से भी, स्वभाषा की महत्ता को रेखांकित करने की दृष्टि से भी, अनुवाद के माध्यम से वैश्विक ज्ञान को आत्मसात करने और अद्यतन अधुनातन जानकारियों से अवगत कराने की जो भूमिका है, वह भी इस युग की पत्र पत्रिकाओं ने विधिवत निभाई है। लोकहित, समाज हित, राष्ट्रहित, मानव हित, इस दृष्टि से भी इन पत्र पत्रिकाओं ने अन्याय के विरुद्ध स्वर बुलंद किया। अनुयायियों, जो अन्यायी थे, जो शोषक थे, जो समाज और राष्ट्र के विरुद्ध कार्य कर रहे थे, उनके विरुद्ध भी एक स्वर, एक विद्रोह की भावना इसको भी उद्घाटित किया। तो इस दृष्टि से हम देख सकते हैं कि हिंदी को लोकप्रिय बनाने, पठनीय बनाने, बोधगम्य बनाने का जो कार्य इन पत्रिकाओं ने किया, इन पत्र पत्रिकाओं से जुड़े हुए रचनाकारों ने किया, वह स्तुत्य और प्रणम्य प्रयास थे, अविस्मरणीय प्रयास थे। उसी पर आगे की पत्रकारिता का भवन खड़ा हो सका। राष्ट्रीय जागरण की दिशा में इन हिंदी पत्र पत्रिकाओं ने संपूर्ण राष्ट्र में, पूरे देश में एक जागृति पैदा की। जन सामान्य को वैचारिक शक्ति विचार के प्रति एक एक भूख पैदा की। हिंदी पत्र पत्रिकाओं का 1900 के बाद का जो दूसरा या अगला चरण है, वो वास्तव में महत्वपूर्ण चरण है। सामाजिक चेतना के वाहक बनकर ये पत्र पत्रिकाएँ और ये पत्रकार, ये साहित्यकार हमारे सामने उपस्थित हुए। हिंदी के समाचार पत्रों ने तथा सामाजिक सांस्कृतिक चेतना को उद्घाटित करने की भूमिका में भारतीय जनमानस के मनोमस्तिष्क में इस राष्ट्रीय चेतना को, जनजागरण की भावना को प्रतिष्ठित करने में इन समस्त हिंदी पत्रिकाओं ने विलक्षण और श्लाघ्य भूमिका निभाई। आधुनिकता, आधुनिक भारत, आधुनिक हिंदी साहित्य, इन सब के जो नए नए आयाम थे, इन सब की नई नई दिशाएँ थी, उनको भी हिंदी पत्रकारिता ने स्वर दिया, महत्व दिया और एक दिशा दी। हम एक नवनिर्माण की परिकल्पना, एक आधुनिक भारत के निर्माण की परिकल्पना, यह जो स्वप्न था उसे साकार करने में और आज़ादी के लक्ष्य तक पहुँचने में इस हिंदी पत्र पत्रकारिता ने, इससे जुड़े हुए रचनाकार, साहित्यकारों ने निश्चित रूप से बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। सन 1908 में आज़ादी के अग्रदूत, तत्कालीन भारतीय राजनीति के सशक्त स्तंभकार बाल गंगाधर तिलक ने केसरी पत्र का एक हिंदी संस्करण निकाला, जिसे हिंदी केसरी शीर्षक से प्रकाशित किया गया। बाल गंगाधर तिलक का ओजपूर्ण संपादकीय, विद्वत्तापूर्ण लेखन, समय सापेक्ष सार्थक और प्रासंगिक टिप्पणियाँ, ये सब हिंदी केसरी में जब प्रकाशित होती थी तो हिंदी पत्रकारिता को एक नई दिशा, एक नया आयाम मिलता था। यही नवोदय का एक तरह से लक्ष्य था। बाल गंगाधर तिलक के समर्थक थे गणेश शंकर विद्यार्थी, जिन्होंने अपनी पत्रकार दृष्टि से संपूर्ण पाठक जगत को चमत्कृत किया था। गणेश शंकर विद्यार्थी स्वतंत्रता सेनानी के रूप में, पत्रकार के रूप में आज भी हिंदी पत्रकारिता जगत में प्रणम्य माने जाते हैं। उनकी भूमिका, उनका योगदान, उनका प्रदेय अतुलनीय माना जाता है। समस्त हिंदी प्रदेश के समाचार पत्रों और पत्रिकाओं को विद्यार्थी जी ने अपनी प्रतिभा और विचार से, पत्रकारिता बोध और चिंतन से अत्यंत प्रभावित किया, अभिभूत किया।
उस समय कलकत्ता से निकलने वाले मुख्य पत्रों में भारत मित्र, मारवाड़ी बंधु तथा नरसिंह महत्वपूर्ण थे। इन समाचार पत्र पत्रिकाओं में अग्रिम पंक्ति में खड़े होने के कारण या स्थापित होने के कारण इन्होंने बाल गंगाधर तिलक की पत्रकारिता को, उनकी पत्रकारिता संबंधी नीति को, उनकी वैचारिकता को प्रबल बल दिया, समर्थन दिया। अब हिंदी पत्रकारिता राजनीतिक और साहित्यिक दोनों रूपों में दिखाई देने लगी। जो पहले साहित्यिक उन्मुख, साहित्य की ओर उन्मुख थी, अब वो राजनीति की ओर भी उन्मुख होने लगी। हिंदी पत्रकारिता में ये दोनों आयाम अब मुखर हो गए, जिसका परिणाम हुआ कि अनेक पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन नियमित रूप से हो रहा था और उन्होंने अपना क्षेत्र समाचारों का, पत्रकारिता का, यानी राजनीति का या साहित्य का यह सुनिश्चित कर लिया था। 1900 से 1920 तक के बीच जो पत्र पत्रिकाएँ प्रकाशित हुई, उनमें हितवाणी 1904 में कलकत्ता से महत्वपूर्ण पत्रिका मानी जाती है, जिसका संपादन रुद्रदत्त शर्मा और सखाराम गणेश देउस्कर ने किया था। नृसिंह 1907 में साप्ताहिक पत्र के रूप में, जिसके संपादक अंबिका प्रसाद वाजपेयी थे। अभ्युदय 1907 में साप्ताहिक पत्र प्रयाग से प्रकाशित हुआ, मदन मोहन मालवीय संपादक के रूप में हमारे सामने आए। अभ्युदय एक महत्वपूर्ण पत्रिका रही है। कर्मयोगी 1909 में साप्ताहिक पत्र प्रयाग से सुंदरलाल उसके संपादक रहे। मर्यादा 1909 में मासिक पत्र के रूप में प्रयाग से प्रकाशित हुई, कृष्णकांत मालवीय उसके संपादक रहे। प्रताप 1913 में साप्ताहिक पत्र के रूप में आया और गणेश शंकर विद्यार्थी उसके संपादक थे। प्रभा 1913 में मासिक पत्र खंडवा से प्रकाशित हुआ, कालूराम जी उसके संपादक रहे। हम देख सकते हैं कि कलकत्ता समाचार सन 1914 और विश्वमित्र 1918, ये दो पत्र प्रसिद्ध दैनिक समाचार पत्र भी इन दिनों हिंदी जगत में कलकत्ता से प्रकाशित हो रहे थे। यानी साप्ताहिक, अर्धमासिक या पाक्षिक, मासिक, दैनिक, इस तरह से पत्रकारिता को पंख लग रहे थे और उसका विकास हो रहा था। साहित्यिक सांस्कृतिक पत्रिकाएँ इस समय के दौरान प्रचुर मात्रा में प्रकाश में आ रही थीं, जिनमें सरस्वती पत्रिका विशेष रूप से उल्लेखनीय है। हम जानते हैं कि सरस्वती, जिसके संपादकत्व से महावीर प्रसाद द्विवेदी जुड़े और उन्होंने उसे एक दिशा दी और असंख्य हिंदी लेखकों को गद्य लेखन की दृष्टि से प्रेरित किया, उनका मार्ग प्रशस्त किया। खड़ी बोली Hindi में लेखन की दृष्टि से एक तरह से उनके शिक्षक बनकर उभरे। उन्होंने अपने संपादकत्व से गद्य में लिखी गई, खड़ी बोली में लिखी गई कविता, कहानी, उपन्यास, नाटक के साथ साथ समकालीन मुद्दों पर लिखे हुए विषयों, निबंधों आदि को उनको संपादित करके लेखकों को प्रोत्साहित करने का काम किया। सरस्वती एक मासिक पत्रिका थी, इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी। प्रारंभ में श्याम सुंदर दास, बाबू श्याम सुंदर दास उसके संपादक थे, लेकिन 1903 में संपादक के रूप में द्विवेदी जी को यह दायित्व दिया गया था। 1900 में मासिक पत्रिका सुदर्शन, जिसके संपादक देवकी नंदन खत्री, जिन्होंने चंद्रकांता संतति जैसे उपन्यासों से अपनी रचनात्मक उपस्थिति दर्ज की थी, माधव प्रसाद मिश्र भी उसके संपादक रहे। समालोचक पत्रिका 1902 में मासिक जयपुर से निकली। चंद्रधर शर्मा गुलेरी, जो प्रसिद्ध कथाकार Hindi के माने जाते हैं, उसने कहा था के नाम से, कहानी के नाम से जिन्हें जाना जाता है, वो उसके संपादक रहे। देवनागर 1907 में मासिक पत्रिका कलकत्ता से निकली, उमापति दत्त शर्मा उसके संपादक रहे। इंदु पत्रिका 1909 में मासिक काशी से प्रकाशित हुई, अंबिका प्रसाद गुप्त उसके संपादक थे और हम जानते हैं कि प्रसाद ने भी इंदु पत्रिका में लिखा था। मनोरंजन 1912 में मासिक पत्रिका के रूप में शाहबाद से प्रकाश में आई, ईश्वरी प्रसाद शर्मा उसके संपादक थे। 1913 में मासिक पत्र प्रभा का प्रकाशन हुआ। 1917 तक यह पत्रिका साहित्यिक रही और 18 से यह राजनीतिक हो गई। पाटलिपुत्र 1914 में मासिक पत्र के रूप में प्रकाश में आई, पटना से इसका प्रकाशन हुआ और काशी प्रसाद जायसवाल इसके संपादक थे। यह वाला युग, यानी 1920 तक का युग, इसमें भी अनेक पत्र पत्रिकाएँ ऐसी थी जो सभी प्रकार के लेख प्रकाशित करती नहीं, सामाजिक, सांस्कृतिक, साहित्यिक, राजनीतिक, धार्मिक, आध्यात्मिक, शैक्षिक, भाषिक आदि। और इन सब लेखों में एक एक नई चेतना, एक नया स्वर हमें देखने को मिलता है। सरस्वती तथा देवनागरी, देवनागर ऐसी ही पत्रिकाएँ थीं। समय समय पर देश में राजनीतिक नेतृत्व के वर्चस्व के अनुसार पत्र पत्रिकाओं के स्वर और दिशाएँ भी बदलती नहीं। यह स्वाभाविक भी है। गांधी जी के बढ़ते प्रभाव से हिंदी पत्रिकाओं में भी अहिंसा आंदोलन को महत्व दिया गया। कुछ विशुद्ध साहित्यिक पत्रिकाओं ने Hindi गद्य को, उनकी विधाओं को, शैलियों को विकासात्मक परिप्रेक्ष्य में प्रोत्साहित भी किया। सरस्वती पत्रिका का योगदान इस दिशा में अविस्मरणीय है। सांस्कृतिक राष्ट्रवाद को, राष्ट्रीय जागरण को तथा साहित्यिक जागृति को इस युग की पत्र पत्रिकाओं ने नई राह, नई दिशा दिखाई।
Hindi निबंध, Hindi उपन्यास, धारावाहिक रूप में Hindi आलोचना, कहानी, कला, सांस्कृतिक लेखन, ये सब हिंदी पत्र पत्रिकाओं में इनको गति मिलती रही, इनको पहचान मिलती रही और लंबी रचनाओं को धारावाहिक रूप में भी प्रकाशित किया जाता रहा। हिंदी पत्रिकाओं ने साहित्यिक मूल्यों को पुनः प्रतिष्ठित और व्याख्यायित करने का काम किया। मुद्रण क्रांति ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। साहित्य के नए गंभीर पाठक तैयार किए। पत्र पत्रिकाओं ने पाठकीय अभिरुचि पैदा कर दी। नई जीवन दृष्टि, नई भाषा शैली, नए मुहावरे, नया Hindi व्याकरण, ये सब कुछ तैयार होने लगा। और इसका श्रेय इसी दौर की हिंदी पत्रकारिता को जाता है, जिन्होंने संपादक के रूप में, लेखक के रूप में इन पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से Hindi भाषा का प्रचार प्रसार किया, Hindi भाषा के माध्यम से विश्व ज्ञान को जन सामान्य तक पहुंचाने का कार्य किया। निश्चित रूप से यह एक स्तुत्य प्रयास था। Hindi सेवी अनेक संस्थाओं ने अपनी पत्रिकाओं को सजाया, संवारा, उन्हें विस्तृत रूप और आकार दिया। Hindi साहित्य सम्मेलन तथा नागरिक प्रचारणी सभा की पत्रिकाएं इस संदर्भ में विशेष रूप से उल्लेखनीय रहीं। हिंदी पत्र पत्रिकाओं को नए सिरे से नए रूप में प्रकाशित करने की दिशा और मार्ग प्रशस्त किया गया। ग्रंथों की खोज, उनका संपादन, उनकी समीक्षा, ये सब भी इन पत्रिकाओं के माध्यम से होता रहा। कह सकते हैं कि हिंदी पत्र पत्रिकाओं ने तथा पत्रकारों ने साहित्यकार को, साहित्यिक रचनाओं को और संपूर्ण Hindi साहित्य की विधाओं को पूरी निष्ठा के साथ उद्घाटित किया, प्रकाशित किया। Hindi ग्रंथों के निर्माण में, संपादन, संकलन में भी प्राचीन रचनाओं या कृतियों के प्रकाशन और उससे संबंधित जानकारी देने के क्षेत्र में भी पत्रिकाओं और पत्रों का योगदान सराहनीय रहा, अविस्मरणीय रहा। इन्हीं पत्र पत्रिकाओं ने लेखन या सृजन की शिक्षा भी दी, मानक स्थापित किए और सृजन के लिए प्रेरित किया, मूल्यों की नई व्याख्याएं की, चरित्र निर्माण आदि की दिशा में भी भूमिका निभाई। यानी ये पत्र पत्रिकाएं लेखन और सृजन की दिशा में लेखकों को प्रोत्साहित कर रही थी, उनका आह्वान कर रही थी, उन्हें आमंत्रित कर रही थी, उनके सामने मानक Hindi लेखन को का मार्ग प्रशस्त किया जा रहा था और नई नई व्याख्याएं समकालीन मुद्दों से जोड़कर उनकी उन पुराने पारंपरिक मूल्यों की व्याख्या करने की कोशिश भी इन पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से की जा रही थी। मनुष्य के चारित्रिक निर्माण पर भी ये पत्र पत्रिकाएं बल दे रही थी। साहित्यकार और पत्रकार अब एक हो गए थे। पत्रकारिता के क्षेत्र में बड़े बड़े Hindi साहित्यकार अपनी रचनात्मक भूमिका निभा रहे थे।
सन 1920 तक आते आते प्रयाग से चांद साप्ताहिक का प्रकाशन हुआ, किंतु 1923 तक आते आते यही पत्रिका मासिक हो गई और इस पत्रिका ने नारी विषयक अनेक समस्याओं को, स्त्री लेखिकाओं को प्राथमिकता प्रदान करने का काम भी किया था। बालकृष्ण शर्मा नवीन, जिन्होंने प्रभा पत्रिका का संपादन किया, कानपुर से उसका प्रकाशन हुआ, वह भी एक महत्वपूर्ण पत्रिका के रूप में उपस्थित हुई। बालकृष्ण शर्मा नवीन, हम जानते हैं, कभी कुछ ऐसी तान सुनाओ, सब उथल पुथल हो जाए, एक हिलोर इधर से आए, एक हिलोर उधर से आए। इस कविता से उनको बड़ी महत्वपूर्ण ख्याति मिली। सन 1922 में लखनऊ के माधुरी पत्रिका के प्रकाशन से Hindi जगत में एक नई चेतना आई। पत्र पत्रिकाओं के संपादन कार्य से रूप नारायण पांडे, कृष्ण बिहारी मिश्र, स्वयं प्रेमचंद, शिवपूजन सहाय, ये जाने माने रचनाकार भी संबद्ध रहे। उसमें छायावाद के रचनाकार भी संपादन और पत्र पत्रकारिता से जुड़े रहे। सुधा पत्रिका लखनऊ से प्रकाशित होती रही। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला इस पत्रिका के संपादन विभाग में जुड़े रहे। इस पत्रिका ने भारतीय भाषाओं के महत्व को स्थापित किया। स्वतंत्र चेतना के साथ साथ राष्ट्रीय आंदोलन और साहित्य एवं संस्कृति के विकास और उन्नति के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सन 1925 में जन जन की पत्रिका कल्याण का Hindi में प्रकाशन प्रारंभ हुआ और कल्याण पत्रिका ने भक्ति, अध्यात्म, वैराग्य, सदाचार, ज्ञान, प्रेम, मूल्य, परंपरा, जनहित, उपदेश और धर्म प्रचार आदि की दिशा में अपूर्व या विलक्षण कार्य किया। आज भी कल्याण पत्रिका के प्रकाशन की यह, का यह सिलसिला सतत है, जारी है और इस पत्रिका की पठनीयता आज भी बरकरार है। सन 1928 में बनारसी दास चतुर्वेदी के संपादकत्व में विशाल भारत जैसी विख्यात पत्रिका का प्रकाशन हुआ, जो कि कलकत्ता से प्रकाशित हुई और आगे चलकर साहित्यकार अज्ञेय भी इसके संपादन से जुड़े रहे। अनेक विशेषांक इस पत्रिका के लोकप्रिय भी हुए। सन 1930 में प्रेमचंद के संपादकत्व में हंस पत्रिका बनारस से प्रकाशित हुई और हंस पत्रिका ने साहित्य चिंतन की दिशा में मौलिक सृजन को प्रश्रय दिया और सभी साहित्यिक विधाओं को प्रोत्साहित इस पत्रिका के माध्यम से किया जाता रहा। यही पत्रिका है जो आगे चलकर आधुनिक युग में आकर अभी कुछ ही समय पहले राजेंद्र यादव उसके संपादक बने और फिर से उस पत्रिका को पुनर्जीवित किया गया। शिवदान सिंह चौहान, अमृत राय भी इसके संपादन से संबद्ध रहे और राजेंद्र यादव ने जब इस पत्रिका के संपादकत्व से अपने को जोड़ा तो वह पत्रिका लगातार सतत रूप में साहित्य की रचनाओं को, नवांकुर रचनाकारों को प्रोत्साहित करने में, प्रकाशित करने में आज भी समर्पित है।
आदर्श, मौजी, समन्वय, सरोज, ऐसी पत्रिकाएँ, साहित्य संदेश, ये सब मासिक पत्र पत्रिकाएँ भी प्रकाश में आती रहीं। बाबू गुलाब राय, साहित्य संदेश, शिव पूजन सहाय, आदर्श और मौजी, ऐसी रचना, ऐसे रचनाकार भी पत्र पत्रिका के संपादन से और लेखन से सतत जुड़े रहे। साप्ताहिक हो या पाक्षिक पत्र, इन पत्र पत्रिकाओं में आगे चलकर मतवाला 1923 में कलकत्ता से शिवपूजन सहाय द्वारा और निराला द्वारा संपादित की गई। जागरण पत्रिका बनारस से 1923-24 में 34 तक तेईस चौबीस से उन्नीस सौ चौंतीस तक लगातार प्रकाश में आती रही। भारत, इलाहाबाद, नंदुलारे वाजपेयी, ये सब इसके संपादक रहे। आगे चलकर Hindi नवजीवन अहमदाबाद से प्रकाशित हुई। महात्मा गांधी ने इसका संपादन किया। करमवीर जबलपुर से माखनलाल चतुर्वेदी इसके संपादक रहे, माधवराव सप्रे भी रहे और धीरे धीरे राजेंद्र प्रसाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो देश पत्रिका के संपादन से जुड़े, सेनापति कलकत्ता से हिंदू पंच मुकुंदलाल वर्मा उसके संपादक थे, श्री कृष्ण संदेश कलकत्ता से प्रकाश में आई। बहुत सी पत्रिकाएँ, इससे यह तो पता लगता है कि हिंदी पत्र पत्रकारिता ने एक व्यापक स्तर पर पत्रकारिता की दुनिया में क्रांति पैदा की। भारत मित्र, दैनिक विश्वामित्र, आज ये सब वाराणसी से प्रकाशित होने वाले पत्र हैं। ये पत्रिकाएँ राजनेताओं से, साहित्यकारों से, समाज चिंतकों और सुधारकों से संबद्ध रही हैं। स्वतंत्रता के बाद तो हिंदी पत्रकारिता अविरल गति से प्रवाहित होने लगी और जलधारा बन गई। अनेक पत्र, असंख्य पत्रिकाएँ लगातार प्रकाशित होती रहीं। वो राजनीति, समाज, साहित्य, विज्ञान, खेल और कृष्ण जगत की या भक्ति की, स्त्री चिंतन की, बाल पत्रिका संबंधी तमाम तरह के विषयों को लेकर स्वास्थ्य, अध्यात्म, धर्म, दर्शन, शिक्षा, व्यवसाय, चिकित्सा, खगोल शास्त्र, युद्ध शास्त्र, धर्मशास्त्र, नीति शास्त्र, इन सबको लेकर हिंदी पत्र पत्रिकाओं ने प्रचार प्रसार की दृष्टि से महत्वपूर्ण काम किया। ये पत्रिकाएँ और पत्र दैनिक, साप्ताहिक, पाक्षिक, मासिक, द्विमासिक, त्रैमासिक, अर्धवार्षिक, वार्षिक, अनियतकालीन रूप में समय समय पर प्रकाशित होते रहे। इस समय की समस्याएँ, आंदोलन, चुनौतियाँ, सामाजिक स्वरूप, संस्कृति, शिक्षा, ज्ञान विज्ञान, रोज़गार, पाक कला आदि तमाम लोकप्रिय विषय, योग की बात, साधना की बात, भक्ति की बात, चिकित्सा की बात, प्रकृति की चेतना, ये सब भी इन पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से उद्घाटित हुआ। क्षेत्रीय, राज्य स्तरीय, राष्ट्रीय, संस्थानगत, समाजगत अनेक रूपों को इन पत्रिकाओं के माध्यम से, पत्रों के माध्यम से उद्घाटित किया जाता रहा। वीर अर्जुन की बात करें, आज Hindi मिलाप, विश्वबंधु, शक्ति, दैनिक हिंदुस्तान, आर्यावर्त, नवभारत टाइम्स, दैनिक जागरण, पंजाब केसरी, अमर उजाला, नई दुनिया, अमर किरण आदि बहुत सी नियमित रूप से प्रकाशित होने वाली, दैनिक रूप से प्रकाशित होने वाली पत्र पत्रिकाओं ने हिंदी पत्रकारिता जगत में क्रांति पैदा कर दी। साप्ताहिक हिंदुस्तान, धर्मयुग, दिनमान, रविवार, माया, India टुडे, ये पत्रिकाएँ तो मील का पत्थर साबित हो गईं और इन्होंने हिंदी पत्रकारिता को नई दिशा, नए आयाम प्रदान किए। पराग, नंदन, सर्वोत्तम, यूनेस्को दूत, नवगीत, ज्ञानोदय, कादम्बिनी, नया ज्ञानोदय, आजकल, योजना, सप्त सिंधु, सारिका, संचेतना, निहारिका, भाषा, समीक्षा, गंगा, अनुवाद, ऐसी न जाने कितनी पत्रिकाओं ने अपनी विशेष पहचान बनाई। इसी तरह नागरी प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित नागरी प्रचारणी पत्रिका, भारतीय अनुवाद परिषद द्वारा प्रकाशित अनुवाद पत्रिका, Hindi अनुशीलन, वीणा, मधुमती, हिंदुस्तानी सम्मेलन पत्रिका, आलोचना, आविष्कार, विज्ञान, प्रगति, अनुसंधान पत्रिका, विज्ञान भारती, पर्यावरण दर्शन, ये विषय क्षेत्र और इन शीर्षकों से निकलने वाली पत्रिकाओं ने जन जागृति का अद्भुत कार्य किया। निश्चित रूप से इन पत्रिकाओं के माध्यम से Hindi की पठनीयता बढ़ी, अभिरुचि बढ़ी और Hindi सीखने का काम भी, जैसा कि देवकी नंदन खत्री के उपन्यासों को पढ़ने की दृष्टि से हुआ, वैसे ही इन पत्र पत्रिकाओं ने भी कहानियों, कविताओं, संस्मरणों, रेखाचित्रों, यात्रा वृत्तांतों के माध्यम से एक बड़े और विशाल स्तर पर पाठकीय जगत को जोड़ा। विज्ञान गरिमा सिंधु, आयुर्विज्ञान एवं परिवार नियोजन, न्याय पत्रिका, हस्ताक्षर, साक्षात्कार, इस्पात भारती, सहृदय पत्रिका, समकालीन साहित्य, संस्कृति, इंद्रप्रस्थ भारती, खोज, ये सब ऐसी पत्रिकाएँ रही हैं जो एक दिशा विशेष में उल्लेखनीय भूमिका निभाती रहीं। इन पत्रिकाओं ने समय समय पर विशेषांक भी निकाले। इन पत्रिकाओं ने उन साहित्यकारों को श्रद्धांजलि देते हुए, उनको समर्पित करते हुए कुछ अंकों का प्रकाशन भी किया, जिनमें देश विदेश के अनेक लेखकों की सहयोगी भूमिका उल्लेखनीय रही।
अब हिंदी पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन अनेक देशों में होने लगा। विदेशों पर प्रकाशित पर प्रकाशित होने वाले हिंदी पत्र पत्रिकाओं के विशेषांक उनकी अलग विशिष्ट पहचान बनती चली गई। जहाँ जहाँ जिस देश में हिंदी में लेखन हो रहा है, हिंदी में शिक्षण हो रहा है, हिंदी में पठन पाठन हो रहा है, हिंदी मीडिया रचनात्मक भूमिका निभा रहा है, वहाँ के देशों पर, वहाँ के लेखकों पर भी विशेषांक प्रकाशित किए जाते रहे। बैंक, रेलवे, हिंद सरकारी गैर सरकारी कार्यालय, स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय, मंत्रालय, राज्य सरकारें, भाषा और साहित्य सेवी अनेक संस्थाएँ, ये सब स्वयंसेवी हिंदी संस्थाएँ अब अनेक हिंदी पत्रिकाओं के समाचार पत्रों का नियमित प्रकाशन करने में जुट गईं। विश्वविद्यालयों से, बाजारों से भी पत्रिका प्रकाशन का यह दायित्व चलता रहा। केंद्र सरकार, राज्य सरकार पत्र पत्रिकाओं के प्रकाशनार्थ अनुदान देने लगे। हिंदी की यह विधा और समृद्ध होने लगी, उसका विकास होता चला गया। भाषा की प्रगति के लिए, समृद्धि के लिए इन पत्र पत्रिकाओं की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण बन गई। मित्रों, हम देख सकते हैं कि हिंदी पत्र पत्रिकाओं का भविष्य एक उज्जवल भविष्य बन गया और धीरे धीरे हिंदी पत्रकारिता आज़ादी के बाद से लेकर आज तक यदि हम दृष्टि डालें तो कभी-कभी कुछ हिंदी की प्रमुख और लोकप्रिय पत्रिकाओं के प्रकाशन के बंद होने की चिंता हमें परेशान तो करती है। कभी-कभी हमें लगता है कि अंग्रेजी मानसिकता के बाहुल्य से हिंदी पत्रकारिता को कुछ आघात लगा है, लेकिन नित्य प्रति हम नई नई हिंदी पत्र पत्रिकाओं के पत्रों के प्रकाशन को जब देखते हैं, हिंदी के समाचार पत्रों की पठनीयता के बढ़ते प्रतिशत को जब हम देखते हैं, भारत के बाहर भी दुनिया के अनेक देशों में हिंदी लेखन, हिंदी की पत्र पत्रिकाओं के प्रकाशन आदि को जब हम देखते हैं तो यह आत्मतोष होता है कि हिंदी पत्र पत्रिकाओं ने हिंदी को न केवल लोकप्रिय बनाया, न केवल उसे वैश्विक धरातल तक पहुँचने में, उसे भूमंडलीकरण से जोड़ने में महत्वपूर्ण अवदान किया, बल्कि ज्ञान विज्ञान की दृष्टि से, अद्यतन अधुनातन जानकारियों की दृष्टि से वह अपनी रचनात्मक भूमिकाएँ निभाती रही हैं। मित्रों, हिंदी पत्र पत्रकारिता का इतिहास बहुत बड़ा, बहुत विराट इतिहास है। हमने यथासंभव प्रयत्न किया कि उसके उद्भव से विकास तक की यात्रा, उसके आयाम, उसकी विषय वस्तु, उसकी भाषा, उसके उद्देश्य आदि को हम आपके समक्ष प्रस्तुत कर सकें। इस विषय को हम यहाँ विराम देते हैं और पुनः एक नए विषय के साथ आपके समक्ष उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।